नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सोरु शेर्मा और आप देख रहे हैं हमारा चैनल हरियाना अपडेट डिली नियूस बात करेंगे रिवाडी की बड़ी खबरों के बारे में तो वीडियो को शिरो करते हैं देखें सबसे पहले आपको बड़ी खबर बदा रहेता हूँ रिवाडी के अंदर एक व्यक्ति की रेल की चपेट में आने से मौत हो गई है पूरी खबर सुनिए पूरी खबर है कि खोरी के पास मालगाटी में चपेट मालगाटी की चपेट में आने से व्यक्ति की मौत हो गई है व्यक्ति की पहचान हुए कुतुपूर निवासी के रूप में देखे, कुतुपूर निवासी था एक व्यक्ति जो की L.I.C. का काम करता था, मला L.I.C. का एजेंट था और डाग घर में भी, मला एजेंट वगिरा का काम करता था इसके बाद जब परिजनों को बताया करे तो परिजनों ने बताया कि L.I.C. का एजेंट था, वो डाग घर वगिरा में काम करता था तो बताया यह जा रहे कि मालगार्टी की चपेट में आने से व्यक्ति की मौत हो गई है, क्या तो यह बताया जा रहा है कि वो पट्री पार कर रहा था और अचाना कि एकदम मालगार्टी आ गए इसके चलते उस व्यक्ति की मौत हो गई रेले पूलिस है जो भी G.R.P. वगिरा उन्होंने शव को महाँ पर देखा और उसके बाद परीजनों को बता दिया था इसके बाद दूसरी बड़ी ख़बर आपको उतायता हूँ, देखे हमने आपको दो-चार दिन पहले एक नियूस बताई थी जिसके अंदर एक लड़की की मतलब लाश मिली थी जो कि एक तरीकी से ब्लाइंड मरडर था जिसका पता नहीं चल रहा था अब उसमें देखे एक और मैं आपको बता देता हूँ कि अभी तक उस लड़की की शिनाकत नहीं हो पाई है हलांकि एक बात पता चला है कि उस लड़की को जो मारा गया है वो मतलब उसका चेहरा ऐसा कर दिया है मतलब पत्थरों से कुचल दिया है कि लोग कोई उसको पैचान न सके हलांकि अभी तक पुलिस ने काई कि उसकी शिनाकत नहीं हो पाई है इसके बात देखे पुलिस ने क्या कि जो आसपास रिवाड़ी तो है जो भी आसपास जानलाश मिली उसके आसपास जो भी गाम वगेरा शेयर लगते है उन सभी में भी अब तलाशी सुरू कर दिया है कि पता चले कि ये लड़की कौन थी और किसने इसको मारा है देखते क्या कारवाई होती है लेकिन बड़ी खबर यही कि अभी तक उस लड़की की शिनाकत नहीं हो पाई है रिवाड़ी की जितने बड़ी खबर जाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लीजिए धन्यवाद